वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में डॉग फ्लावर, जो एक खूबसूरत विंटर फ्लावरिंग प्लांटों में गिने जाते हैं, तो किस प्रकार से इस प्लांट को गमले में लगाएँ और किस तरह की मिट्टी में लगाएँ, उस पर ही ये वीडियो बनाई हूँ। तो चलिए जानते हैं कि डॉग फ्लावर को किस तरह की मिट्टी में लगाएँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सकें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये डॉग फ्लावर हैं जो मैं थर्टी रुपीज़ के ली हूँ और ये पिंक कलर वाले हैं। आप चाहें तो इसकी छोटे-छोटे आप कटिंग भी लगा सकते हैं। तो इसे लगाने के लिए ये देखिए फिफ्टी परसेंट के करीब ये सॉइल और उसी रेशियो में यानी कि फिफ्टी परसेंट के करीब सैंड और ट्वेंटी परसेंट के करीब ये काउ डंग और ट्वेंटी परसेंट के करीब ये वर्मी कंपोस्ट और थोड़े से एक सेल यानी कि अंडे का छिलके का चूर्ण ले रखी हूँ, जिसे क्रश करके रख रखी हूँ। इस समय आ, सभी लोग अंडे या फिर आमलेट खाते ही होंगे, तो इसके छिलके को फेंकने के बजाय आप चाहें तो सॉइल मिक्सर में मिक्स कर सकते हैं या फिर आ, मिक्सी में उसे पीस कर एक बेहतरीन ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। इसके छिलके में बहुत तायत मात्रा में कैल्शियम पाए जाते हैं, जो प्लांट को कैल्शियम की कमी की पूर्ति करते हैं। तो अंडे के छिलके को फेंके नहीं, अपने प्लांट चाहे सॉइल मिक्सर में यूज करें एक बेहतरीन फर्टिलाइज़र बनाकर। तो चलिए डॉग फ्लावर के प्लांट को फटाफट मैं लगा लेती हूँ। तो सबसे पहले इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप चाहें तो इस समय थोड़े से लकड़ी का राख भी इसमें मिक्स कर सकते हैं। अगर आपके पास लकड़ी का राख नहीं है तो नीम खली उसके जगह आप ले सकते हैं। तो मेरे प्लांट लग चुके हैं। तो बिल्कुल इसी प्रकार से डॉग फ्लावर के प्लांट को लगा सकते हैं और इसके लिए एक बेहतरीन पॉटिंग सॉइल मिक्सर बना सकते हैं बिल्कुल इसी तरह से। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।